नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपने इस वीडियो में कवर करने वाले हैं काफी बढ़िया इंटरेस्टिंग इशू कह सकते हैं कि आंध्र प्रदेश की तीन राजधानी बनाने का नियम, उसके ऊपर विवाद क्या है, इस चीज को हम समझने वाले हैं। क्या एक राज्य की तीन तीन राजधानी हो सकती हैं क्या? एक तो इस बात को हम कवर करेंगे और इसको लेकर क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही है, हाई कोर्ट ने जो डांट मारी है, इस सब चीजों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। साथ ही साथ वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? तो बिना किसी देरी के अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, हाल ही में क्या किया है, जो आंध्र प्रदेश के जो उच्च न्यायालय है उन्होंने बोला है सरकार को छह महीने दिए उनको, छह महीने के अंदर अंदर जो राज्य की जो राजधानी है अमरावती, उसके डेवलपमेंट का काम आप जल्दी से जल्दी खत्म कर लीजिए, उसे बना लीजिए। आपके पास कितना टाइम समय है? छह महीने है। थोड़ा बहुत आपको हिस्ट्री बता देता हूं कि देखिए 2014 में क्या हुआ था। 2014 में जो आंध्र प्रदेश जो था, इससे अलग एक राज्य बना दिया गया था तेलंगाना। और उस वक्त राज जो आंध्र प्रदेश था, आंध्र प्रदेश ने कहा कि हम जो अपनी एक नई राजधानी बनाएंगे अमरावती। अमरावती चंद्रबाबू नायडू जी के द्वारा अमरावती को राजधानी बनाने का यहाँ पर बात रखी गई थी और सबने इस बात का एग्री भी किया था, क्योंकि यहाँ पर बहुत सोच समझने के बाद कि इसकी जगह लोकेशन बिल्कुल सही है, सब लोग यहाँ तक पहुंच पाएंगे, इसलिए अमरावती को राजधानी बनाने के लिए यहाँ पर काम शुरू किया गया। ये 2014 की बात होगी, यहाँ पर क्लियर हुआ। टाइम बीता, टाइम बीता तो जो चंद्रमोहन नायडू जी थे, नायडू जी थे, उनकी सरकार बदली, सरकार बदली तो नई सरकार आई, नई सरकार आई तो नीतियां भी नहीं थी। तो जो नए नियम जो आए नई सरकार के द्वारा, उन्होंने क्या किया कि आंध्र प्रदेश विधानसभा द्वारा एक एक्ट लाया गया नई सरकार के द्वारा। वो एक्ट था आंध्र प्रदेश विकेंद्रीकरण एवं सभी क्षेत्रों का समावेशी विकास अधिनियम 2020। ये एक्ट लाया गया। इस एक्ट में कहा गया कि देखिए तीन राजधानी बनाएंगे हम। पहले तो एक थी, छोड़ो यार आपको तीन राजधानी देते हैं, ये बात बोल दी नई सरकार ने कि आप खुश रहिए। तीन राजधानी कौन कौन सी? एक होगी विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम में कौन सी होगी? एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव का क्या मतलब होता है, थोड़ा बहुत एक बार शांत रह जाइए, इसका भी मतलब समझाऊंगा। सेकंड आई अमरावती। अमरावती में कौन सी होगी? लेजिस्लेटिव। लेजिस्लेटिव का मतलब भी समझाएंगे। थर्ड होगी कुरनूल। कुरनूल में कौन सी होगी? जुडिशियल। जुडिशियल का मतलब भी समझाएंगे। तो एग्जीक्यूटिव को जाने से पहले एक बार लेजिस्लेटिव को समझ लो, एग्जीक्यूटिव समझ में आ जाएगा। लेजिस्लेटिव का मतलब होता है विधायी। विधायक मतलब लेते हो कानून बनाने वाले, यानी लॉ बनाने वाले। ये कानून बनाते हैं मंत्री होते हैं यहाँ पे, मिनिस्टर। ये कानून बनाते हैं, उन कानून को लागू कौन करता है? एग्जीक्यूटिव। लागू करने वाले होते हैं एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव में आपने UPSC का नाम तो सुन ही रखा होगा। UPSC में जैसे आई ए, अरे यार आई ए एस, I P S, या आपने सुने होंगे ग्रेड ए ग्रेड बी, ये जो अधिकारी होते हैं, प्रशासनिक अधिकारी होते हैं, ये आते हैं एग्जीक्यूटिव के अंदर।
तो ये एक अलग इनके लिए राजधानी बन जाएगी, जो कानून बनाने वाले हैं इनके लिए अलग राजधानी बन जाएगी। और ये जो जुडिशियल है, यानी जुडिशियल का मतलब होता है जहां पर हाई कोर्ट होता है, उसके लिए एक अलग राजधानी बन जाएगी। सरकार ने ये बात बोली। अब सरकार से पूछा गया कि अरे आप कर क्यों रहे हो ऐसा, तो सरकार ने जवाब दिया कि देखिए यहाँ पर अगर अलग-अलग राजधानी बनाएंगे ना, यहाँ पर तीन जगह पे अलग-अलग राजधानी बनाएंगे तो, तो इससे फायदा ये होगा, यहाँ डेवलपमेंट हो पाएगा, वरना डेवलपमेंट नहीं होता। ये सरकार का तर्क है। सरकार ने बोला कि देखिए अगर हम यहाँ पर राजधानी बनाएंगे, executive capital बनाएंगे, तो यहाँ पे आसपास का एरिया जो है वो डेवलप हो जाएगा। यहाँ पर लेजिस्लेटिव, यहाँ पर राजधानी बनाएंगे तो यहाँ का आसपास का एरिया डेवलप हो जाएगा। यहाँ पर जुडिशियल है, जुडिशियल के लिए जो कैपिटल बनाएंगे मतलब, अ, कुरनूल के अंदर, तो यहाँ का आसपास का एरिया डेवलप हो जाएगा। तो ये सरकार का तर्क है। अब एक सवाल ये उठता है, क्या आंध्र प्रदेश अकेला ही ऐसा कर रहा है या फिर इससे पहले कभी किसी ने कुछ किया नहीं क्या? देखिए judicial capital तो अलग हो सकती है, judicial capital तो होती भी है। जैसे आप उत्तर प्रदेश की देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में आप अगर बात करें कैपिटल क्या है, लखनऊ है, लेकिन हाई कोर्ट कहां पर है उत्तर प्रदेश में? हाई कोर्ट तो इलाहाबाद में यानी प्रयागराज के अंदर है। तो judicial capital अलग है, लेकिन लेजिस्लेटिव executive capital जो है वो लखनऊ के अंदर ही है। अब आपको थोड़ी देर में मैं इस चीज को भी कवर कराऊंगा कि ये दो दोनों चीजें हैं, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव, ये दोनों जो कैपिटल है इनको अलग-अलग आप कर ही नहीं सकते हो। कैपिटल तो मैं गलत बोल रहा हूं, इन दोनों के काम को आप अलग ही कर नहीं सकते, ये एक साथ ही चलने वाले हैं। तो थोड़ा सा शांति रखिए, इन चीजों के बारे में हम कवर करेंगे। साथ ही साथ आंध्र प्रदेश सरकार ने क्या किया था, अमरावती क्षेत्र के विकास के लिए या फिर उसको राजधानी बनाने के लिए आसपास के जो किसानों से लगभग तीस हजार एकड़ भूमि जो है वो खरीद ली थी, उसको ले लिया था। अब लेने के बाद आप फैसला ये कर रहे हो कि आप वहां से राजधानी को परिवर्तित करोगे, राजधानी बदलोगे, तो ऑब्वियसली वहां के किसानों पे तो असर पड़ेगा ना इस चीज का। ये बात होगी। दूसरी बात, नवंबर 2021 में इस बात का अपोजिशन ने बहुत ज्यादा विरोध किया कि आप दो, ये जो 2020 एक्ट आया था कि हम तीन राजधानी बनाएंगे, इस बात का बहुत ज्यादा विरोध किया गया अपोजिशन ने। उन्होंने कहा कि आप अगर तीन कैपिटल बनाओगे, जो आपने तर्क दिए हैं ये एकदम गलत है, इससे कुछ भी डेवलपमेंट नहीं होने वाली। डेवलपमेंट करने तो एक अलग तरीके से करिए, उसको भी आपको सामने रखूंगा थोड़ी देर में। तो जब इसका बहुत बड़ी संख्या में विरोध किया गया इस एक्ट का, 2020 के एक्ट का, तो 2021 में आंध्र प्रदेश की सरकार ने एक और एक्ट लेके आ गए, 2021 आंध्र प्रदेश विकेंद्रीकरण और सभी क्षेत्रों का समावेशी विकास निरसन विधेयक 2021। ये निरसन बोले तो रिपील, मतलब कि जो 2020 एक्ट आया था उसके अंदर जो तीन राजधानी बनाने की बात की गई थी उसको खत्म किया जा रहा है, यानी पिछले लॉज को खत्म किया जाएगा। ये 2021 में बात बोल दी गई। क्लियर।
अब 2021 में जब बात बोल दी गई तो वहां पर सरकार ने बोला कि हम नए बढ़िया तरीके से बेहतर और व्यापक एक दूसरा विधेयक लेकर आएंगे। ये दो नवंबर 2021 का है, लेकिन अभी तक कोई विधेयक आया नहीं है। आएगा तो आपको इसी चैनल पे पता चल जाएगा और उसके लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। आप जैसी भी न्यूज आएगी आप लोगों को बता देंगे। तो ये बात हो गई हमारे सामने। अब जब ये बिल खत्म कर दिया गया पुराने वाला, तो हम पढ़ क्यों रहे हैं? पढ़ इसलिए रहे हैं ताकि आप लोगों को यह पता चले कि एक राज्य के अंदर तीन कैपिटल होने पर क्या-क्या प्रॉब्लम आती हैं, क्यों इसका विरोध किया गया था, क्या-क्या रीजन थे, इन सब बातों को आपको जानने को मिलेगा। क्लियर? अब आगे चलते हैं। आज की डेट में हाई कोर्ट ने क्या बात बोली, एक बार थोड़ा उसके ऊपर भी नजर मार लेते हैं। हाई कोर्ट ने बोला है, राज्य की विधायिका को, आंध्र प्रदेश को बोल दिया है कि आप ये जो राजधानी का जो ट्रांसफर कर रहे हो, एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जा रहे हो, आप इसको विभाजित कर रहे हो, आपके पास कानून बनाने की क्षमता का अभाव है, मतलब आपके पास इतनी क्षमता ही नहीं है आप कर पाओ। दूसरी बात, हाई कोर्ट ने यह बात बोल दी सरकार को और सीआरडीए, सीआरडीए बोले तो इसका मतलब होता है capital region development authority, CRDA, जिसको पावर मिलती है आंध्र प्रदेश राजधानी क्षेत्र विकास प्राधिकरण अधिनियम 2014 की धारा 10(1 में, जिसमें इसको पावर ये दी गई है कि आपको जो प्लान दिया गया है कैपिटल को develop करने का या कैपिटल बनाने को, आप उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे, ये इससे पावर लेके काम करता है। तो सरकार को और इस सीआरडीए को हाई कोर्ट ने बोला है कि जल्दी से जल्दी एक काम करिए, इस मतलब कि कैपिटल को कंप्लीट करिए, जो आपको काम दिया गया है उसको खत्म करके अपनी ड्यूटी से डिस्चार्ज हो जाइए, मतलब आप अलग होइए, हटिए जल्दी से, बहुत टाइम हो गया आपको करते हुए। साथ ही साथ हाई कोर्ट ने बात बोल दी कि आपने जिनसे जो भूमि ले रखी थी, जो जमीन ले रखी थी, और आपने उनके बदले में उनको एक डेवलप्ड प्लॉट देने का जो वादा कर रखा था, जल्दी से जल्दी उसे कंप्लीट करिए। आपके लिए तीन महीने जो है वो बहुत सही रहेगा। आप तीन महीने के अंदर अंदर वो काम करके जो जमीन है उनके मालिकों तक वापस पहुंचा दीजिए। ये बात बोल दी गई यहाँ पर। क्लियर यहाँ पे। अब सुप्रीम जो हाई कोर्ट है उन्होंने एक बात और रखी, उन्होंने एक बात ये रखी कि जो किसानों के बीच में और सीआरडीए के बीच में जो एक समझौता हुआ था, विकास समझौता सह अपरिवर्तनीय, अपरिवर्तनीय जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी, ये जो समझौता हुआ था यहां से लेके यहां, इस ये जो समझौता एक वैधानिक अनुबंध है, यानी स्टैट्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट है। अगर आपने इस समझौते का उल्लंघन किया, इस समझौते का उल्लंघन किया तो हाई कोर्ट इंटरफेयर करेगा। इंटरफेयर क्यों करेगा? क्योंकि आर्टिकल 226 हाई कोर्ट को ये इजाजत देता है कि वो इंटरफेयर करे। क्यों? इस आर्टिकल 226 में क्या है आपको पता है कि रिट निकाले जाते हैं। एक आर्टिकल 32 आपने सुना होगा कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज के नाम से, जिसके अंदर पांच तरीके के रिट निकालते हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा। हाई कोर्ट के पास जो है आर्टिकल 226 है जिसके तहत वो रिट निकालते हैं। कौन कौन से वो रिट होते हैं? एक होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, एक परमादेश, एक प्रमाणिकता, एक निषेध, एक वारंट। ये पांच रिट निकाले जाते हैं हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। कहता हमारे इस इस 226 आर्टिकल के तहत हम इसमें इंटरफेयर करेंगे। आपने अगर इस वैधानिक अनुबंध का उल्लंघन कर डाला तो, इसकी में जो शर्तें लिखी हुई हैं उसका उल्लंघन कर डाला तो हाई कोर्ट जो है इसके अंदर इंटरफेयर करेगा ही करेगा। दूसरी बात, अदालत ने बोली कि संसद जो है, केवल संसद ही जो है, ये जो राज्य की विधायिका है, ये कार्यकारिका है, कार्यकारी है, ये न्यायिक है, इनकी स्थापना के संबंधित विवादों को निपट सकते हैं। इसी के पास वो पावर है और उसके पास पावर आती है आर्टिकल 4 के तहत। आर्टिकल 4 में क्या है कि देखिए, पहली अनुसूची जिसमें क्या बोला गया कि भारत राज्यों का संघ है, जिसमें क्या कर सकते हैं कि राज्यों के नाम में, या फिर चौथी अनुसूची जिसमें क्या कहा गया है कि राज्यों के अंदर राज्यसभा की जो सीटें हैं उसकी आवंटित करना, ये जो है उसको पावर देता है। क्लियर। अब जो तीन राजधानी क्यों नहीं हो सकती एक राज्य के अंदर, इसको हम जान लेते हैं। देखिए, विधायिका और कार्यकारी का संतुलन करना मतलब क्या है। अब यहां पर हमारे देश में अगर आप समझें तो हमारी पॉलिटी, अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा है तो आपको पता है कि हमने कैसा सिस्टम अपना रखा है। हमने एक पार्लियामेंट्री सिस्टम अपना रखा है। दो सिस्टम होते हैं, एक प्रेसिडेंशियल सिस्टम होता है, एक पार्लियामेंट्री सिस्टम होता है। प्रेसिडेंशियल सिस्टम किसमें चलता है? अमेरिका में। पार्लियामेंट्री किसमें चलता है? यूके के अंदर। जब अंग्रेज यहां से छोड़ के गए थे तो भारत ने उन्हीं का वो सिस्टम अपना लिया था, क्योंकि हम उसके हैबिचुअल हो चुके थे, हम उसको समझने लग गए थे। तो एक तरीके से हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम अपना रखा है। और पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है, यानी संसदीय प्रणाली में क्या होता है कि भारत की जो कार्यपालिका है और विधायिका है ये एक साथ जुड़े हुए हैं। एक साथ कैसे जुड़े हुए हैं? देखिए, जब विधानसभा का सत्र चल रहा होता है तो मंत्रियों के द्वारा जो बिल पेश किए जाते हैं उन बिल को ब्रीफिंग करना, उनके बारे में बताना, उनको डिटेल से बताना, तो इनको बताने के लिए हर समय प्रशासनिक अधिकारी की वहां पर होना आवश्यक होता है। अब आप एक काम कर रहे हो, आप उनको विशाखापट्टनम बिठा के आपने उनको विशाखापट्टनम बिठा दिया और यहां पर अमरावती के अंदर विधानसभा चल रही है। अब वो ट्रैवल करके यहां पर आएंगे, यह तो ये होगा सत्र चलता रहेगा, वो आना जाना इसी में लगे रहेंगे फिर तो। तो उनका एक साथ होना बहुत ज्यादा जरूरी है। दूसरी बात, जब विधानसभा नहीं चल रही हो तो यहां पर कार्यपालिका यानी एग्जीक्यूटिव जितने भी अधिकारी होते हैं, मतलब कि जो UPSC, जो आईएएस, जो ग्रेड ए ग्रेड बी के जो अधिकारी होते हैं, उनको निर्णय लेने के लिए विभिन्न स्रोतों के माध्यम से कई प्रकार की जानकारी की आवश्यकता होती है, जिसमें विधायक यानी एमएलए भी शामिल होता है। अब एमएलए बैठा है भैया यहां पर अमरावती के अंदर, जो एग्जीक्यूटिव बैठे हैं वो बैठे हैं विशाखापट्टनम में, तो इतनी दूरी का जो गैप है, आप एक तो इसी चीज में लगा लीजिए। आप उनसे बात करेंगे, कैसे बात करेंगे, चलिए टेलीफोनिक होगी, लेकिन बहुत सारी चीजों में मीटिंग करनी होती है वहां पर, बहुत सारी चीजों को वहां पर जरूरत होती है कि हाँ मंत्री जी वहां पर मौजूद हो, उनसे सलाह मशवरा किया जाए, सारी चीजें होती हैं।
लेकिन अगर आपने ये तीन राजधानी ऐसे, चलिए judicial capital तो हो सकती है, judicial capital जैसे मैंने बताया कि लखनऊ, जैसे कि वहां पर क्या हो गया आपके सामने, लखनऊ के अंदर कैपिटल होगी उत्तर प्रदेश की, लेकिन उसकी judicial capital क्या है, प्रयागराज है। तो ये तो एक हिस्टोरिकल वे है, वहां पर हो सकती है। लेकिन आप जब नई राजधानी तौर पर बना रहे हो तो सारी चीजों को एक जगह रखिए ना, ताकि लोगों को आसानी हो जाए। दूसरी बात इन्होंने बोली है, तार्किक रूप से कठिन है, मतलब लॉजिस्टिकली ये डिफिकल्ट है। कैसे कि आप देखिए, किसी क्षेत्र का विकास औद्योगिक नीति जैसे नीतिगत हस्तक्षेप के माध्यम से किया जा सकता है। मतलब कि वहां पर आप कंपनीज को बुलाइए, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करिए, छूट दीजिए, स्टार्टअप को आगे बढ़ने के लिए उनको प्रेरित करिए। ये जो औद्योगिक नीति है, इंडस्ट्रियल नीति है, इनके द्वारा जो है वो आप वहां पर डेवलपमेंट करिए। ये राजधानियों का अलग करना प्रशासन के साथ साथ लोगों के लिए भी असुविधाजनक है। भाई लोग जो हैं कभी एग्जीक्यूटिव के वहां पर चक्कर काट रहे हैं, कभी कहीं पर चक्कर काट रहे हैं, ये तो उनके लिए मुश्किल हो जाएगा ना। तो ये चीज बोली गई है कि भैया ये मुश्किल आ जाती है यहां पर। अब जैसे सरकार ने बोला कि देखिए हम तो विकेंद्रीकरण कर रहे हैं, विकेंद्रीकरण का मतलब होता है हम तो पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, एक जगह ना रखकर अलग अलग जगह लेके जा रहे हैं ताकि पावर का डिस्ट्रीब्यूशन रहे, विकेंद्रीकरण के तहत कर रहे हैं। तो इसके जवाब में यह है कि अगर आपको विकेंद्रीकरण यानी डिसेंट्रलाइज करना ही है तो आप पंचायतों को पावर दे दीजिए, नगर निगम को पावर, नगर निगम को पावर दे दीजिए। इनके पास जो हमें आपको पता है कि तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायत और नगर निगम को लागू किया गया था, तो इनको पावर डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए ना। आपको इतना ही विकेंद्रीकरण करना है, आपको इतनी ही पावर डिस्ट्रीब्यूट करनी है, तो ये रही पंचायत और नगर निगम। दूसरी बात बोली, अगर आप चाहते हो कि विकास करना भी आपको डेवलपमेंट के लिए विकास करना, देखिए क्षेत्र का विकास के लिए एक से अधिक राजधानी बनाने का उपयोग बिल्कुल भी सही नहीं है। आपको विकास ही करना है तो आप काम करिए, विनिर्माण, सेवा क्षेत्र इसमें निवेश करके, किसानों को अलग-अलग स्कीम प्रोवाइड करवा के, उनको ऊपर उठाने के लिए अलग-अलग स्कीम पॉलिसीज बनाकर, अलग-अलग नीतियां बनाकर, व्यवसाय करने में आसानी यानी ईज ऑफ डूइंग, बुनियादी ढांचे को इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करिए, उसमें डेवलपमेंट करिए, सामाजिक सांस्कृतिक स्थानों जैसे विश्वविद्यालय हो गए, अस्पताल हो गए, इनका विकास करिए ना, बजाय इसके कि आप राजधानी अलग-अलग जगह बना रहे हो। क्लियर हुआ? तो ये जो है आपके सामने था कि आंध्र प्रदेश की जो तीन राजधानी बनाने को लेकर इतना विवाद क्यों जुड़ा हुआ है और हाई कोर्ट ने क्या बात बोली है। उम्मीद करता हूं कि आज का इशू आप लोगों को समझ में आया होगा। तो समझ में आएगा तो मुझे कैसे समझा सकते हो, लाइक करके, सब्सक्राइब करके। भैया आपके सब्सक्रिप्शन से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो सब्सक्राइब करके, और पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भाई क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.